इस वीडियो में हम Places यानि जगहों के मुतालिक पढ़ेंगे चलिए मिलकर पढ़ना शुरू करते हैं Places अब आगे पढ़ते हैं आप भी मेरे साथ पढ़िए A village is a place away from a A village यानि एक गाउं is होता है A place एक जगह away यानि दूर From say a city यानि शहर A village is a place away from a city यानि एक गाउं वो जगह होती है जो के शहर से दूर होती है आगे पढ़ते हैं आप भी पढ़िए It does not have big buildings It does not have यानि इसमें नहीं होती बड़ी बड़ी इमारते कहा नहीं होती विलेज में यानि गाउं में और बड़ी इमारतों का क्या मतलब है जैसे के बड़े बड़े शॉपिंग सेंटर्स होते हैं अब आगे पढ़ते हैं There are fields and farms in a village There are यानि वहां होते हैं fields यानि खेट and or farms Farms में हरी भरी चरागाएं होती हैं यानि वहां गास होती हैं और जानवरों को वहां रखा जाता है जैसे के डेरी फार्म होते हैं जिन में गाएं और मुर्गियां वगएर पाली जाती हैं ताके उनसे अंडे, दूद और मक्षन वगएरा हासिल किया जा सके अर्दू बोलचाल में भी Farm का लवज ही इस्तमाल किया जाता है In may a village a gow There are fields and farms in a village यानि गाओं में खेत और फार्म होते हैं अब आगे पढ़ते हैं Farmers grow crops in fields and raise animals on farms Farmers यानि किसान grow उगाते हैं Crops फसले in may fields खेत and or raise पालते हैं Animals जानवर on farms यानि farms पर Farmers grow crops in fields and raise animals on farms यानि किसान खेतों में फसले उगाते हैं और farms पर जानवरों को पालते हैं आगे पढ़ते हैं We can see cows, buffaloes, horses, sheep, goats, hens, cats and dogs in a village एक गाउ में We can see cows, buffaloes, horses, sheep, goats, hens, cats and dogs in a village यानि एक गाउ में हम गाई, भैंसे, घोडे, भेर, बकरिया, मोर्गिया, बिलिया और कुटे देख सकते हैं तो ये मुख्तलिफ जानवर एक गाउ में पाई जाते हैं चलिए एक मरतबा फिर इस पैरिग्राफ को पढ़ते हैं आप ही मेरे साथ पढ़िये A village is a place away from a city It does not have big buildings There are fields and farms in a village Farmers grow crops in fields and raise animals on farms We can see cows, buffaloes, horses, sheep, goats, hens, cats and dogs in a village चलिए अब मैं आप से इस सबक के मुताले कुछ सवाल पूछती हूँ सबसे पहले ये बताईए के village या गाउं कहा होता है बिलकुल ठीक, away from a city यानी शहर से दूर बिलकुल ठीक अब ये बताईए क्या गाउं में बड़ी-बड़ी अमारते होती हैं बिलकुल सही, गाउं में बड़ी-बड़ी अमारतें नहीं होती चलिए तो फिर ये बताईए के गाउं में क्या होता है गाउं में होते हैं बिलकुल सही, fields and farms अब ये बताईए के fields के अंदर क्या किया जाता है बिलकुल ठीक, farmers grow crops यानी, खेतों में farmers या किसान फसले उगाते हैं जैसे के गंदुम और चावल की फसल और अब ये बताईए के farms पर क्या किया जाता है बिलकुल ठीक, farmers raise animals on farms यानी, किसान farms पर जानवरों को पालते हैं अच्छा तो फिर ये बताईए के एक गाउं में हमें कौन कौन से जानवर नजर आ सकते हैं या फिर farms पर किस किसम के जानवरों को पाला जाता है बिलकुल ठीक, इसका जवाब है cows, buffaloes, horses, sheep, goats, hens, cats and dogs बिलकुल सही चलिए अब इस सबक से मुतालिक एक मश करते हैं मिलकर पढ़ते हैं कि हमें क्या करना है write the names of three things that you see in a village write लिखिये the names naam of k three things, चीज़े that जो के you see आपको नज़र आती है in may a village, a gow write the names of three things that you see in a village यानि तीन ऐसी चीज़ों के नाम लिखिये जो के आपको एक गाउ में नज़र आ सकती है आप इस सबक में बताई जाने वाली किसी भी तीन चीज़ों के नाम लिख सकते है इसके इलावा हमारे पास यहां चंद तसावीर है तो चलिए अब हम इन तसावीर से मदद लेकर बताते है सबसे पहले इस तस्वीर में देखिए ये क्या है ये है एक खेत का मनज़र और इसे इंग्लिश में क्या कहते है field बिल्कुल ठीक तो चलिए अब हम इसके सामने लिखते हैं field तमाम लेटर्स को small में लिखेंगे सबसे पहले f, i, e, l, d, और फिर s, fields यानि मुख्तलिफ खेत और खेतों में क्या किया जाता है बिल्कुल सही, फसले उगाई जाती है चलिए अब इस तस्वीर में देखिए, ये क्या है ये है एक भेर, इसे इंगलिश में कहते है sheep, बिल्कुल ठीक s, h, double e, p, sheep अगर ये तादाद में एक से ज्यादा हो तब भी sheep का लवज ही इस्तमाल किया जाता है यानि singular या वाहिद भी sheep है और जमा या plural भी sheep ही कहलाया जाता है चलिए अब देखते हैं इस आखरी तस्वीर में इसमें क्या नजर आ रहा है? ये है एक गाए यानि cow c, o, w, cow तो एक गाए में हमें ये तीन चीजें नजर आ सकती हैं तो अगर हमें ये तीन चीजें एक साथ एक जगा पर नजर आएं और इस लेसन को अच्छी तरहां से सीखने के लिए इसके साथ साथ पढ़ने और लिखने की कोशिश जारी रखिए